Hello students, welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं colligative properties के अंदर depression of freezing point. Depression का मतलब ही होता है कम होना, यानी डिक्रीज होना। अब ये Freezing Point डिक्रीज कैसे होता है वो समझा जाए। Freezing point depression is the phenomena that describe when adding a non volatile solute to a solvent results in the lowering of the freezing point of the solvent. यानी कि कहा जा रहा है कि Freezing Point डिप्रेशन एक प्रकार का फेनोमेना है। जब हम किसी सॉल्वेंट के अंदर नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट को ऐड करते हैं तब सॉल्वेंट की Freezing Point डिक्रीज कर जाती है या लोअरिंग हो जाता है Freezing Point का। ठीक है, तो यानी कि सॉल्वेंट हमारा ए है जो कि वोलाटाइल इन नेचर होगा और सॉल्यूट बी जो कि नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट है, यानी जिसका वाष्प नहीं बनता है और वोलाटाइल जिसका वाष्प बनता हो। अब इस सॉल्वेंट के अंदर इस नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट को जैसे ही हमने मिलाया तो जब solution तैयार होगा तब क्या होता है कि सॉल्वेंट का Freezing Point डिक्रीज हो जाता है। अब ये डिक्रीज कैसे होता है, अब इसे एग्जाम्पल से हम समझने का प्रयास करते हैं। जैसे इसे समझने के लिए हम दो कटोरी ले लिए। अब दोनों में हम जल ले लिया समान मात्रा में, और एक में हमने क्या किया कि एक कटोरी के अंदर हमने सॉल्ट को ऐड कर दिया, उसे अच्छी तरह से मिला दिया। तो एक हमारा प्योर सॉल्वेंट यानी कि वाटर है एक कटोरी के अंदर, और दूसरे में सॉल्ट वाटर जो कि solution तैयार हो गया है, जिसके अंदर हमने वाटर में क्या किया, नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट यानी कि नमक को ऐड कर दिया। अब क्या करना है, हमें ये ऑब्जर्व करना है कि Freezing Point कैसे डिक्रीज होता है। अब दोनों कटोरियों को क्या करना है, एक साथ फ्रीजर में रख दें। अब 10-10 मिनट के अंतराल पर आप चेक करें तो एक समय ऐसा आएगा कि जो प्योर सॉल्वेंट था यानी कि जो प्योर वाटर था जिसके अंदर हमने सॉल्ट को ऐड नहीं किया है, वो वाली कटोरी पहले जम जाती है यानी सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, जबकि जो दूसरी कटोरी है जिसमें हमने सॉल्ट को ऐड किया है वो अभी नहीं जमा है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब वाटर अपने प्योरेस्ट फॉर्म में था यानी जब उसके अंदर सॉल्ट को ऐड नहीं किया गया था तब वो जल्दी आइस के रूप में कन्वर्ट हो गया यानी सॉलिड फॉर्म में, जबकि सॉल्ट मिलाने से उसका जो Freezing Point क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, यानी कि वो और नीचे के तापमान पर जमेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से उदाहरण के माध्यम से हमने समझा कि किस प्रकार किसी सॉल्वेंट के अंदर नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को ऐड करने से उसका Freezing Point डिक्रीज कर जाता है। ठीक है, इसे एक और एग्जांपल से समझना चाहें तो जैसे clearing of ice from roads in the hills, मतलब कि ऐसा पहाड़ी इलाका जहाँ पे बर्फ़ गिरता हो और जब सड़क पे बर्फ़ जम जाता हो तो बर्फ़ को हटाने के लिए फिर सॉल्ट वाटर का छिड़काव किया जाता है। ठीक है, अब ये सॉल्ट वाटर का छिड़काव क्यों किया जाता है? क्योंकि जैसे ही हम नमक के पानी को उस बर्फ़ पर अगर डालते हैं तो डालते के साथ वो बर्फ़ पिघल जाती है। क्यों? क्योंकि बर्फ़ जो है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर आइस के फॉर्म में रहता है, सॉलिड फॉर्म में रहता है। ठीक है, लेकिन जब उसके ऊपर नमक पानी का विलयन को छिड़काव किया गया तो उसकी जो Freezing Point क्या हो जाती है, घट जाती है, कम हो जाती है, यानी कि अब उसे फिर से जमने के लिए और नीचे तापमान की आवश्यकता होगी। ठीक है, तो इसी चीज़ को कहा जाता है Depression of Freezing Point. ठीक है, और इससे रोड के जो बर्फ़ होते हैं वो अच्छी तरीके से साफ हो जाता है। ठीक है, तो अब हम आगे बढ़ते हैं, ये Freezing Point होता क्या है वो समझा जाए। Freezing point is the temperature at which the vapour pressure of liquid state becomes equal to the vapour pressure of solid state. इसका मतलब क्या होता है कि Freezing Point ऐसा तापमान होता है जहाँ पे लिक्विड स्टेट का जो वेपर प्रेशर होता है वो उसी लिक्विड का जब सॉलिड स्टेट के वेपर प्रेशर के जब बराबर हो जाता है तब वो जो तापमान होता है उसी तापमान को क्या कहा जाता है, Freezing Point. ठीक है, अब ये बात सुनने में थोड़ा अटपटा सा लगता है कि आखिर लिक्विड का वेपर प्रेशर सॉलिड के वेपर प्रेशर के बराबर कैसे होगा, क्योंकि लिक्विड का वेपर प्रेशर तो ज़्यादा होता है लेकिन सॉलिड का वेपर प्रेशर, क्या सॉलिड का भी वेपर प्रेशर होता है? तो आइए इसे एग्जाम्पल से समझने का प्रयास करें। तो इसे समझने के लिए हमने यहाँ पे तीन सिस्टम बनाया है। अब, अब यहाँ पे पहला सिस्टम में देखिए, मैंने यहाँ पे कुछ नेफ्थलीन के बॉल्स को लिए हैं जो कि एक क्लोज कंटेनर के अंदर रख दिया गया है। ठीक है, नेफ्थलीन बॉल किस स्टेट में होता है? सॉलिड स्टेट में, और जब इसे रूम टेम्परेचर पर रखा जाता है तो फिर ये क्या होता है, सब्लिमेट होता है, यानी कि ये गैसियस फॉर्म में बदलता है, सॉलिड से गैस के फॉर्म में। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि सॉलिड भी वेपराइज होता है, है ना। इससे क्या पता चलता है, सॉलिड भी वेपराइज होगा, यानी कि जब वेपर के फॉर्म में सॉलिड बनेगा तो वेपर का प्रेशर भी लगेगा। तो इससे तो हमने जान लिया कि सॉलिड भी वेपराइज होता है और उसका जब वेपर बन रहा है तो वेपर का प्रेशर भी लगेगा। अब दूसरे सिस्टम में हमने यहाँ पे आइस ले लिया है, आइस के क्यूब ले लिए हैं कुछ। अब यहाँ पे ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम में क्या आइस के वेपर बनेंगे?
तो जी हाँ, बिल्कुल बनेगा वेपर, आइस का भी वेपर बनेगा। आप देख पा रहे हैं ये छोटे-छोटे कण जो है ये आइस के वेपर है, ये क्लोज कंटेनर के अंदर है। लेकिन वेपर बनने की जो प्रक्रिया होगी यहाँ पे वो काफ़ी स्लो होगी, ठीक है। ये जो वाटर था ये सॉलिड फॉर्म में था, अब इसी वाटर को इस सिस्टम में हमने लिक्विड फॉर्म में रखा है, ठीक है। अब ये द्रव अवस्था में है ये जो जल है। अब यहाँ पे क्या होगा, जब ये लिक्विड स्टेट में है तो यहाँ पे ऑब्वियसली यहाँ पे वेपर इसके कंपैरिजन में तो ज़्यादा होगा, क्योंकि ये लिक्विड स्टेट में है, ज़्यादा मात्रा में वेपर बन रहा होगा। तो जब वेपर ज़्यादा बन रहा है तो प्रेशर भी ज़्यादा बन रहा है, ठीक है। ये बात तो समझ में आती है। लेकिन अब ये इसका वेपर प्रेशर यानी सॉलिड स्टेट का वेपर प्रेशर और लिक्विड स्टेट का वेपर प्रेशर कैसे बराबर होगा वो समझा जाए। तो इसे समझने के लिए क्या करते हैं कि जब इस सिस्टम के ऊपर जब हम टेम्परेचर को डिक्रीज करना शुरू करते हैं, ठीक है, अभी जो भी तापमान होगा, मान लेते हैं यहाँ पे 40 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान है इस सिस्टम के ऊपर, अब इसे कम करते जाते हैं 40 से 30, 20, 10, अब 0 डिग्री सेंटीग्रेड तक ले आते हैं तापमान इस सिस्टम को। तो फिर क्या होगा, जैसे जैसे हम इस सिस्टम का तापमान को कम करते जाते हैं यानी टेम्परेचर को डिक्रीज करते जाते हैं, वैसे वैसे क्या होता है कि वेपर का बनना भी क्या हो जाता है, कम होना शुरू होने लगता है, ठीक है। यानी कि वेपर जो है, जो भी इसमें वेपर है वो कंडेंस होना शुरू होता है, ठीक है। यानी कि ये जो गैस के फॉर्म में है वो लिक्विड में बदलेगा। अब धीरे धीरे ये जो लिक्विड के फॉर्म में जब बन रहा है तब फिर क्या होगा कि जब वेपर बनना कम होगा तो वेपर का प्रेशर भी कम होगा, ठीक है। तो क्या एक समय ऐसा नहीं आएगा, जैसे जैसे टेम्परेचर कम करते गए और एक समय ऐसा आएगा कि यहाँ का इस सिस्टम का जो टेम्परेचर है वो इस सिस्टम के टेम्परेचर के बराबर होगा। जब टेम्परेचर भी बराबर हो गया तो वेपर भी सेम बनेगा यहाँ पे, ठीक है। उतनी ही मात्रा में वेपर इस सिस्टम में बनेगा जितनी मात्रा में यहाँ पे बन रही थी। तो वही वो टेम्परेचर होता है, वही वो पॉइंट होता है जहाँ पे लिक्विड का वेपर प्रेशर और सॉलिड का वेपर प्रेशर दोनों का क्या हो जाता है, सेम हो जाता है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। तो इस प्रकार हमने समझा कि लिक्विड स्टेट का वेपर प्रेशर सॉलिड स्टेट के वेपर प्रेशर से कैसे बराबर हो जाता है, ठीक है। ये तो हमने विजुअलाइज भी कर लिया। अब यहाँ पे दूसरे शब्दों में भी इसे और Freezing Point को डिफाइन किया गया है। देखिए, the freezing point of a substance the solid phase is dynamic equilibrium with the liquid phase. मतलब किसी पदार्थ का Freezing Point कब कहा जाता है? जब किसी पदार्थ का सॉलिड फेज और लिक्विड फेज यानी कि ठोस अवस्था और द्रव अवस्था एक डायनेमिक इक्विलिब्रियम में चला जाता है। मतलब कि जि-, जितनी मात्रा लिक्विड का सॉलिड में बन, बन रहा है उतनी ही मात्रा सॉलिड भी लिक्विड फेज में बन रहा है। अब इसी चीज़ को आइए अब हम ग्राफ से भी इस colligative properties को समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए वाई एक्सिस के अलोंग हमने वेपर प्रेशर को रखा है और एक्स एक्सिस के अलोंग टेम्परेचर को रखा है जो कि केल्विन में होगा। ठीक है, अब यहाँ पे आपको दो कर्व नज़र आ रहे हैं, एक रेड कलर का कर्व है जो कि लिक्विड सॉल्वेंट का है। जब सॉल्वेंट अपने प्योरेस्ट फॉर्म में होगा तब ये कर्व है, उसका कर्व है। अब जब इसी लिक्विड सॉल्वेंट के अंदर जब हम नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट को ऐड करेंगे तो जो तैयार solution होगा तो ये उसका कर्व है। क्यों? क्योंकि जब लिक्विड सॉल्वेंट अपने प्योरेस्ट फॉर्म में होगा तो उसका वेपर प्रेशर ज़्यादा होगा और जैसे ही इस लिक्विड सॉल्वेंट के अंदर नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट को ऐड किया गया तो उसका वेपर प्रेशर डिक्रीज हो गया, इसलिए इस लाइन को यानी इस कर्व को हमने नीचे बनाया है। वेपर प्रेशर कम हो गया तो कर्व भी तो नीचे ही बनेगा लिक्विड सॉल्वेंट से। अब यहाँ पे जब बात कही जा रही है Freezing Point की, तो ये वाला जो लाइन है ब्लैक कलर से रिप्रेजेंट किया गया है वो है फ्रोज़न सॉल्वेंट। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि जब लिक्विड सॉल्वेंट जब अपने सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होगा यानी कि ठोस अवस्था में जाएगा, तो यही वो पॉइंट है जहाँ पे ये जो लिक्विड सॉल्वेंट यानी प्योर लिक्विड सॉल्वेंट है इसी तापमान पर इस जगह पे फ्रीज होना शुरू होगा, यानी कि ये लिक्विड से सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होगा। ठीक है, यानी कि इस ये जो पॉइंट है ये डायनेमिक इक्विलिब्रियम का पॉइंट है जहाँ पे जितने मात्रा इस लिक्विड सॉल्वेंट का इस टेम्परेचर पे सॉलिड स्टेट में बनेगा उतना ही सॉलिड सॉल्वेंट का लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होगा। तो यही वो पॉइंट है जहाँ पे लिक्विड सॉल्वेंट सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होता है यानी फ्रीज होता है। अब जब इस लिक्विड सॉल्वेंट के अंदर जब हमने नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट को ऐड कर दिया तब यहाँ पे ये जो कर्व बना हमारा, तो ये देखा गया कि ये जो solution तैयार हुआ अब ये इस पॉइंट पे यानी इस पॉइंट पे फ्रीज नहीं हो रहा है, इसको जमने के लिए यानी सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होने के लिए इस लिक्विड solution को सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट होने के लिए टेम्परेचर को और लोअर करना पड़ा यानी डिक्रीज करना पड़ा। तो कितना डिक्रीज करना पड़ा, तो ये जो solution है इधर कम टेम्परेचर को कम करते गए तो इस पॉइंट पे आकर ये हमारा जो solution तैयार हुआ था इस पॉइंट पे आके वो फ्रीज हुआ, ठीक है। यानी कि इस पॉइंट पे solution जो है यहाँ पे सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट हुआ, ठीक है। तो ये जो यहाँ से यहाँ तक जो कमी आई तापमान की, तो उसी को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है डेल्टा टी एफ, यानी कि Depression of freezing point कहा गया। कितना? तो इतना डिस्टेंस, इतना कम तापमान, मतलब इस टेम्परेचर पर लिक्विड सॉल्वेंट हमारा क्या हो रहा था, फ्रीज हो रहा था, और इसको कम किए तापमान तब जाके ये solution का जो लिक्विड फेज है सॉलिड फेज में कन्वर्ट हुआ, ठीक है। तो इसीलिए इस पॉइंट पे जिस पॉइंट, जिस तापमान पर लिक्विड सॉल्वेंट फ्रीज हुआ उस तापमान को कहा जाता है डेल्टा टी नॉट एफ, जिसे freezing point of pure solvent कहा जाता है। और जब तापमान को कम किया गया तो पाया गया कि जो solution है इस टेम्परेचर पर फ्रीज हुआ है, यानी कि इसे हमने नाम दिया टी एफ, यानी कि freezing point ऑफ solution कहा गया, ठीक है। तब इसे इक्वेशन के माध्यम से भी अब इसे रिप्रेजेंट कर लेते हैं। तो इस डायग्राम में हम लोगों ने क्या समझा कि diagram showing delta T F depression of the freezing point of a solvent in a solution. अब इक्वेशन बनाते हैं, the decrease of freezing point क्या हो जाएगा, delta T F is equal to T naught F minus T F. अब टी नॉट एफ क्या है, freezing point of pure solvent. उस समय तापमान अधिक रहता है, यानी कि पहले ही वो फ्रीज हो जाता है, लेकिन तापमान को और कम किए तब इस तापमान पर हमारा क्या हुआ, solution फ्रीज हुआ। अब ये जो अंतर बताता है वही क्या कहलाता है, Depression of freezing point, ठीक है। यहाँ तक तो बात समझ में आ गई। अब हमें colligative properties के अंदर मोलर मास ऑफ सॉल्यूट को कैलकुलेट करना है, तो इस इक्वेशन को और ज़्यादा एक्सपेंड करेंगे। तो फॉर्मूले को एक्सपेंड करने के लिए यहाँ पे देखिए Depression of freezing point यानी delta T F for dilute solution is directly proportional to molality यानी small M of the solution. इसका मतलब क्या हुआ कि किसी भी डाइल्यूट solution के अंदर जब Depression of freezing point को एक्सपेरिमेंट के माध्यम से जब देखा गया तो वो किसके प्रोपोर्शनल आया, तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था मोलालिटी के। तो delta T F is directly proportional to क्या हो जाएगा, मोलालिटी, ठीक है। अब इसी फॉर्मूले को एक्सपेंड करते चले तो हमें क्या मिलेगा, तो delta T F is equal to ये प्रोपोर्शनलिटी हटेगा तो के एफ इंटू मोलालिटी। अब यहाँ पे के एफ क्या है, तो के एफ है freezing point डिप्रेशन कांस्टेंट, या फिर इसे बोल सकते हैं मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट, या इसका एक और नाम है क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे के एफ की यूनिट क्या होगी वो कैलकुलेट कर लेते हैं। तो देखिए यूनिट ऑफ के एफ निकालने के लिए क्या करेंगे, फॉर्मूले से ही निकालेंगे, delta T F equal to K F into molality. अब इसका यूनिट निकालना है तो के एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, delta T F divided by molality. अब यहाँ डेल्टा टी एफ क्या है, यानी कि ये जो टेम्परेचर है, टेम्परेचर को किस में ले रहे हैं हम लोग, केल्विन में, तो उसका यूनिट हमने रख दिया केल्विन। और मोलालिटी की यूनिट क्या होता है, मोल पर केजी। जब आप इसे सॉल्व कर लेंगे तो जो यूनिट निकल कर आएगी केल्विन केजी पर मोल, यानी कि मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट की यूनिट होती है केल्विन केजी पर मोल। तो इस तरह से हम लोगों ने यूनिट भी निकालना सीख लिया। अब इस फॉर्मूले को और आगे एक्सपेंड करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए delta T F equal to K F into molality. Molality क्या होता है, number of moles of solute, जिसे एन, स्मॉल एन बी से रिप्रेजेंट करते हैं, divided by mass of solvent in K G यानी डब्ल्यू ए, ठीक है। अब यहाँ पे इस एन बी को यानी number of moles of solute कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो गिवन मास यानी W B divided by molar mass, M N B को लिख सकते हैं, तो एन बी इक्वल टू क्या आ जाएगा, W B divided by molar mass of solute, यानी मास ऑफ सॉल्यूट और मोलर मास ऑफ सॉल्यूट, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए delta T F equal to क्या हो जाएगा, K F N B by W A. Molality के जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, number of moles of solute divided by mass of solvent in KG. अगर ये मास ऑफ सॉल्वेंट अगर केजी में नहीं दिया गया है, अगर ग्राम में होगा, तब उसे हम लोग क्या करेंगे, केजी में कन्वर्ट करेंगे। तो इसे केजी में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से फिर डिवाइड करेंगे। जब थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो जो इसका फॉर्मूला बनकर आता है, ये जो थाउजेंड ऊपर चला जाएगा, यानी K F into N B into one thousand divided by W A. अब ये एन बी की वैल्यू हमने यहाँ पे निकाल ही लिया है, W B divided by M B, तो इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं। तो delta T F equal to क्या होगा, K F W B into thousand divided by M B into W A. तो अब हमें क्या करना है, molar mass of solute calculate जब करना हो तो इस एम को इधर ले आते हैं, तो क्या हो जाएगा value, M B equal to K F into W B into thousand divided by delta T F into W A, ठीक है। तो इस प्रकार हम इस फॉर्मूले के माध्यम से हम मोलर मास ऑफ सॉल्यूट को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हम colligative properties के अंदर depression of freezing point के माध्यम से हम लोग मोलर मास ऑफ सॉल्यूट को कैलकुलेट इस फॉर्मूले के आधार पर कर सकते हैं, ठीक है। अब हम depression of freezing point के आधार पर एक क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है।
तो देखिए क्वेश्चन दिया गया है हमारे एनसीईआरटी बुक में ही एग्जाम्पल में। 1.00 gram of a non electrolyte solute dissolved in 50 gram of benzene lower the freezing point of benzene by 0.40 Kelvin. The freezing point depression constant of benzene is 5.12 Kelvin kg per mole. Find the molar mass of solute. ठीक है, तो इस प्रश्न में क्या कहा जा रहा है कि एक ग्राम नॉन इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूट को जब 50 ग्राम के बेंजीन में जब डिसॉल्व किया जाता है तो Freezing Point लोअर्ड हो जाता है कितना तापमान से, तो 0.40 केल्विन तापमान से। ठीक है, तो Freezing Point डिप्रेशन कांस्टेंट की जो वैल्यू दी गई है बेंजीन की वो है 5.12 केल्विन केजी पर मोल, और जिससे अब हमें क्या फाइंड करना है, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट को फाइंड करना है। तो सबसे पहले इसे सॉल्व करने के लिए हमें फॉर्मूले की जानकारी होनी चाहिए। तो मोलर मास ऑफ सॉल्यूट को Depression of freezing point के अंदर कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो यहाँ पे देखिए मोलर मास ऑफ सॉल्यूट यानी M B equal to K F into W B into thousand divided by delta T F into W A. अब यहाँ पे देखिए इन सभी की वैल्यू दी गई है, प्रश्न में ही मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट की वैल्यू दी गई है, यानी कि के एफ इक्वल टू कितना दिया गया है 5.12 केल्विन के जी पर मोल, और मास ऑफ सॉल्यूट भी दिया गया है यानी डब्ल्यू बी इक्वल टू कितना दिया गया है 1.00 ग्राम, और Depression of freezing point की जो वैल्यू दी गई है यानी delta T F equal to 0.40 kelvin, और मास ऑफ सॉल्वेंट कितना दिया गया है यानी कि मास ऑफ बेंजीन कितना दिया गया है 50 ग्राम। ठीक है, अब इन सभी वैल्यू को इस फार्मूले पे इक्वेट कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे एम बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, के एफ के जगह पे हम लोगों ने क्या लिख दिया 5.12 केल्विन के जी पर मोल इंटू डब्ल्यू बी के जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे 1.00 ग्राम और इंटू 1000 ग्राम पर केजी, क्योंकि हम लोगों ने क्या कहा था जब वेट अगर ग्राम में दिया गया हो तो 1000 से डिवाइड करते हैं, तो डिवाइड किया तो ये 1000 ऊपर चला गया तो ग्राम पर केजी यूनिट साथ में लाया है। ठीक है, तो यहाँ पे divided by delta T F की वैल्यू कितनी आ जाएगी 0.40 केल्विन इंटू यानी मास ऑफ सॉल्वेंट की वैल्यू कितना दिया गया है यानी बेंजीन का, तो 50 ग्राम, 50 ग्राम को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर दिया है। अब ये सारे यूनिट को देखिए कौन-कौन से कैंसिल आउट होते हैं, केल्विन से केल्विन कट गया, केजी से केजी कट गया, ग्राम से ग्राम कट गया। ठीक है, अब इसे और आगे सॉल्व करते हैं तो सारे वैल्यू को यहाँ पे लिख देते हैं। Five point one two पर मोल, सिर्फ यही यूनिट बच गई है, इंटू इसका यूनिट तो कट गया तो one point zero zero into thousand gram divided by यहाँ भी इन दोनों की भी यूनिट कैंसिल आउट हो गई है तो zero point four zero into fifty, ठीक है। अब केवल यूनिट क्या बच गया, ग्राम और पर मोल। तो जब आप इसे सॉल्व कर लेंगे तो एम बी की जो वैल्यू आएगी two hundred fifty six gram पर मोल, ठीक है। तो ये था example depression of freezing point के माध्यम से हम लोगों ने मोलर मास ऑफ सॉल्यूट को कैलकुलेट करना सीखा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, thank you.